नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। हरियाणा पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई हर नई खबर पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। ये हमारी आपसे रिक्वेस्ट है ताकि हम मोटिवेट होते रहें नई वीडियो बनाने के लिए। अब हरियाणा पंचायत चुनाव को लेकर बहुत ज़्यादा सरगर्मियां बढ़ गई हैं और बहुत बड़ा फैसला जो है हरियाणा पंचायत चुनाव को लेकर आया है और वो है हरियाणा पंचायत चुनाव की जो सुनवाई थी उसकी जो है क्या रहा उसका फैसला और उसकी आगे की डेट दे दी गई है। और ये खुशखबरी ये है कि वो डेट, ये जो डेट दी गई है ये सबसे कम डेट, सबसे छोटी डेट जो है अब तक की वो दी है हरियाणा पंचायत चुनाव को लेकर हाई कोर्ट में। और ये देखिए, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये 25 अप्रैल को जो था वो डेट थी और इसमें आगे हम अपडेटेड डेट आपको दिखाएंगे कि अपडेट करके कौन सी नई डेट दे दी गई है पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट की वेबसाइट पर। ये देखिए थोड़ा ब्लर है पर ये जो डेट है ये है 4 मई 2022, सर्कल में दिखाई दे रहा होगा नीचे है, तो ये डेट दे दी गई है 4 मई 2022। और आप क्या समझते हैं कि अब इलेक्शन 4 मई को फैसला आ जाएगा या नहीं आ जाएगा, इस बारे में आपकी राय ज़रूर दें, कमेंट करके बताएं कि क्या 4 मई को फैसला आ जाएगा या अब आगे की कोई डेट दे दी जाएगी। और सरकार ने बहस के बाद हाई कोर्ट में सरकार ने ये कह भी दिया है हाई कोर्ट से कि जल्द से जल्द चुनाव करवाए जाएं, ये जो है आगे जल्द से जल्द फैसला दे दीजिए, सरकार के जो पंचायत चुनाव का फैसला है वो जल्द से जल्द कर दीजिए ताकि इलेक्शन टाइम पर करवाए जा सकें। अब टाइम पर तो क्या होने है, इलेक्शन टाइम तो बहुत ज़्यादा निकल चुका है, 1.5 साल पहले इलेक्शन होने थे, पर अब भी जो है वो बहुत सारे लोग तो यही कह रहे हैं कि 2024 में ही इलेक्शन करवाएगी सरकार, जो विधानसभा के इलेक्शन है उसके साथ ही करवाएगी। पर अब जो है वो कुछ कुछ तो लग रहा है कि इलेक्शन जो है वो होने की संभावना लग रही है, क्योंकि जो हमारे पास जैसे कमेंट्स आ रहे हैं, जैसे सरकार को भी ये बात पता है, बीजेपी को भी, बहुत ज़्यादा परेशान हो गई हैं पंचायत चुनाव की वजह से, बहुत ज़्यादा गुस्से में है और अब सभी कह रहे हैं कि बीजेपी बीजेपी को तो हम सत्ता में ही नहीं आने देंगे। इतने ज़्यादा कमेंट्स हमारे पास आ रहे हैं। और जब से आम आदमी पार्टी आई है पंजाब में, तब से तो आम आदमी पार्टी का भी प्रभुत्व जो है वो हरियाणा में बढ़ गया है। बहुत सारे लोगों ने आम आदमी को ज्वाइन कर लिया है और अब इलेक्शन की वजह से जो लोग नाराज़ हैं पंचायत इलेक्शन की वजह से, वो भी आम आदमी का दामन थामने लगे हैं, आम आदमी पार्टी का। तो इसको सरकार को जल्दी से चेत जाना चाहिए कि इलेक्शन जल्द से जल्द करवाएं, नहीं तो ये उनके लिए और भी ज़्यादा नेगेटिव होता जा रहा है। और जो मुद्दा था बीसीए का वो रह गया है और महिलाओं का जो मुद्दा है वो तो अभी लगभग ठीक हो चुका है, पर जो बीसीए को आरक्षण का मुद्दा है वही उसके ऊपर जिरह होनी बाकी है और वो मुद्दा भी सॉल्व होने के आसार हैं अभी।
और ये थी एक बड़ी अपडेट की 4 मई की डेट दे दी गई है हरियाणा पंचायत चुनाव के लिए, जो सुनवाई होनी है उसकी अगली डेट 4 मई दी गई है और 4 मई तो बिल्कुल नज़दीक है। और इस दिन जो है जैसे ही कोई भी फैसला आता है हम आपको सबसे पहले बताएंगे, तो आप हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पूरा सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो को शेयर करना ना भूलें।